फ्रेंट्स आज मैं आपके लेकर आया हूँ रोज बोले जाने वाले सेंडेसेज यानि आजके इस वीडियो में हम एक ऐसा टॉपिक देखेंगे जो रोज बोले जाने वाले इंग्लिस में काफी इस्तिमाल होता है तो आएए फ्रेंड्स आज की डेशन की सुरुआत करते हैं फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकान को हिट करें ताकि मेरा लेटेस वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके फ्रेंड्स कई बार हमें अपने लाइफ में इस तरह के सेंडेस बोलना पड़ता है जहां कहते हैं उपर से जैसे आज बहुत गर्मी है और उपर से लाइज भी नहीं है तो फ्रेंड्स मैंने कहा उपर से तो इस तरह के सेंडेस जहां कहते हैं उपर से जैसे एक तो मैं बहुत बीजी हूँ और उपर से तुम मुझे परिशान कर रहे हो या फिर आप कुछ इस तरह के sentences बोलते हैं आज बहुत ठंडी है और उपर से तेज हवाएं भी बहे रही हैं तो friends इस तरह के sentences जहाँ आप कहते हैं उपर से को बोलने के लिए आप word और moreover का इस्तेमाल करके अपने sentences को बोलते हैं moreover का मतलब होता है इसके अलावा इसके अतरीक या उपर से आए इस बात को एकजांपर में बहतर तरीके से समझे friends अकर आपको कहना हो कि आज बहुत गर्मी है और उपर से light भी नहीं है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे it is very hot today moreover there is no electricity आज बहुत ठंड है और उपर से तेज हवाएं बह रही है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे it is very cold today moreover it is blowing hot यानि एक तो बहुत ठंडी है और उपर से तेज हवाएं बह रही है मुझे यह ice cream पसंद नहीं है और उपर से यह बहुत महँगा है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I don't like this ice cream moreover this is very costly यानि एक तो मुझको यह पसंद नहीं है और उपर से यह बहुत महँगा है एक तो यहाँ network problem है और उपर से मेरी battery खत्म होने वाली है तो friends इस sentence के लिए आप कहेंगे First it is network problem here moreover the battery is to die यानि एक तो यहाँ network problem है और उपर से मेरी battery भी खत्म होने को है मैं आज बहुत busy हूँ और उपर से तो मुझको बार बार phone कर रहे हो तो friends इस sentence के लिए आप कहेंगे I am very busy today moreover you are calling me again and again यानि आज मैं बहुत busy हूँ और उपर से तुम मुझको बार बार phone कर रहे हो एक तो तुम पढ़ना नहीं चाहते हो उपर से तुम सबको disturb करते हो तो friends इस sentence के लिए आप कहेंगे First you don't want to learn moreover you disturb all तो friends उमीद करता हूँ कि आपको word moreover का इस्तिमाल शादार तरीके से समझ में आया Friends अगर वाकर या आपने इस concept को समझा तो क्या इस topic पर दो sentences coming box में लिखेंगे दो sentences coming box में लिखेंगे और मैं चेक करके बताऊँगा कि आपने साही सीखा या गलत फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे lessons के साथ तब तक के लिए बाए